नमस्कार मेरे पिरे दोस्तों स्वागत है इन विकाओ जमीन प्रोपटी यूटूब चैनल में आज का जो वीडियो है आप सब के लिए बना हुआ है और आप इस वीडियो को देख रहे हैं और अगर इस वीडियो को आप देख रहे हैं तो इस वीडियो को ढंग से देख और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आकन वाली गंटी दिवाकर ओल कर दिजिएगा ऐसी ही वीडियो देखने के लिए चलो दोस्तों आज का हम वीडियो करते हैं इस्टार्ट जहां पर 23 विगा है टोटल जमीन बन रही है और विकाऊ है और इसके बगल में आप देखेंगे लेकिन फिर भी ये खेती बनजर हो गई है और ये खेती बनजर के रूप से विकाऊ है अगर भाई किसी को बनजर जमीन खरीदना है तो इस वीडियो को आप पूरा देख लिजेगा और इस वीडियो में हमने भाई खेत माली जी का मोबाइल नमबर दे दिया है उस पे जा क पहले बात करेंगे ये बंजर जमीन जो है किस रेट में रहने वाली है दोस्तों यहाँ पर 23 विगहा टोटल जमीन है अगर प्राइज की बात करेंगे यहाँ पर तो 11,50,000 रुपे की टोटल ये कुल जमीन बन रही है और 11,50,000 रुपे आपके पास अगर बजट है तो ये वा जो है ओ धिरे धिरे बेकार होने लगता है जैसे आप अपने घर पे रहते हो और अपने घर की सफाई नहीं करो तो देखिएगा ओ जो है आपका छे महने बाद साल बाद जो है मकान जो है गिरना इस्टार्ट हो जाता है वहाँ पर जंगल बंगल और मुम्झा बहुत कुछ स्टार्ट हो जाता है तो इसी बात पर ऐसा ही ये वाला वीडियो है कि इस खेती में कोई भी खेती करने के लिए तयार नहीं है और खेत मालिक ने ऐसा प्रॉब्लम आया जो कि उनको ये खेती आज बेचना ही पड़ रहा है जहां पर दोस्तों उनके दो ही पैर और काटना खेती कोई करने के लिए तयार नहीं है तो इसी लिए यहां पर इस खेती में बंजर बना दिया गया है और बंजर बना पड़ा हुआ है और इसे आप भाई अगर खरीदना चाहते हो तो खरीज सकते हो 11,50,000 रुपे की मोटी रकम लगा कर रहे और 23 बिगहा टोटल जमीन आप भी खरीज सकते हो किस डिश्टिक में जमीन पढ़ने वाली है किस लोकेशन पर रहने वाली है हमने आपको इस वीडियो में सब कुछ बता देंगे और आपको जानना बेहत जरूरी है दोस्तों आप जानते होंगे ये महमूनदाबाद तहसिल अंतरगत के तहसिल में आती है और ये महमूनदाबाद तहसिल जो है तो मस्त ही तहसिल है और नमबर वन पे तहसिल है उसी तहसिल की ये जमीन है और गाउं की अगर बात करेंगे दोस्तों तो लग भग आपको महमूनदाबाद ख उस बाद आपको एक भठा प्राप्त हो जाएगा और वहांपर जो कि अन्ना मारकेट आपको भी प्राप्त हो जाएगा वहां मार्केट से आपको लगभग 3-4 किल्मेटर के अंदर ही ये जमीन आपको प्राप्त होगी जब आप दाए हाथ साइड में चलेंगे एक डामर रोड से तो आपको लगभग 3-4 किलोमीटर के अंदर जब निकलेंगे तो ये वाली जमीन आपको बाये हाथ प्राप्त हो जाएगी और प्राप्त होने के बाद आप जैसे ही जमीन को देखेंगे खुद ही आपको कनफर्म पता हो जाएगा कि भाई हाँ ये ही जमीन विकाओ ह क्योंकि खेत में जो है पूरा जंगल लगा है और बंजर जमीन टोटल पड़ी हुई है और साथ में आपको एक कोने में समर सेबुल भी देखने को मिल जाएगा जहां पर और अच्छा खांसा वो पानी देती है और उसके साइड में देखेंगे तो 11,000 लाइन निकली है और खेत के बगल बगल तोटल खंभा गड़े हुए हैं आपको बिल्कुल पता चल जाएगा कि भाई यही जमीन गर हम दोस्तों खेत माली जी के नाम के बारे में बात करेंगे तो उनका नाम है दोस्तों प्रंस कुमार वर्मा और प्रंस कुमार वर्मा जी की यह दोस्तों जमी जमीन है और उनकी साधी तो भी नहीं हुई है लेकिन पता जी पिता जी जो है वो बहुत काफी समय पहले जो है इस पैर हो गए थे और वो काफी छोटे थे और उसके बाद जो है यह हरियाडा और गुजरात आहमदाबाद ऐसे ही काम करने जा रहे थे और इनका जो है बीच मे जमीन अपनी हटाना चाहते हैं और बाकी देखेगा इस जमीन पर भाई कोई जगडा और विवाधित नहीं है और इनके पिता जी के नाम थी और उनके इस बाहर होने कर सकते हैं बात करना है तो बात कर सकते हैं देखेगा हमारे डुसक्येशन में वहाँ पर लिखा है कि मालिक नमबर और उस पर जा करके आप भी बात कर सकते हैं और ये तो सब को पता है कि मोबाइल के आएंदर वीडियो होता है और वीडियो पर किसी का नमबर अलाव नहीं हो देखेगा अगर थोड़ा सा वीडियो अच्छा लगा है सभी हमारे वेंडियंस को तो इस वीडियो को लाइक कर दिजीगा और जितने भाई हमारे नए नए वक्त महमान बने हुए हमारे विकाव जमीन प्रोपर्टी यूटूब चैनल में तो जा करके चैनल को जो लेकर के आते रहते हैं तो फिर उसकी नोटिफेक्शन सबसे पहले आपको मिल जाएगी और सबसे पहले आप उस वीडियो को देख करके सबसे पहले आप जमीन को भी खरीज सकते हैं चलो हां दोस्तों अगर यह वाली जमीन आपको नहीं पसंद आ रही है किसी दूसरे लोकेशन की ढूरते हैं और ढूरते ढूरते प्रशान हो जा चुके हैं और नहीं मिली जमीन तो आपको क्या करना होगा आप घबडाईए मत आप जो आ चुके हैं तो बहुत अच्छे एक विकाव जमीन प्रोपर्टी यूटूब चैनल पर आ चुके हैं देखिएगा हमार चाहिए है तो आपको क्या करना होगा हमारे कॉमेंट बाक्स में हमसे बता दीजीगा कि भाई हमको उस लोकेशन की जमीन चाहिएगा हम वादा करते हैं आप सभी अपने मित्रों और दोस्तों से कि हम अपने टीम से भी संपर करेंगे और अगर मेरे टीम के साथ में उस लोक करा सकते हैं